शरीर सुखाने वाली सर्दी जी हाँ आप में से ऐसे लोग जिनकों की बार बार सर्दी साइनस रिलेटेड इशूज होते हैं और उसके करण आपका शरीर जो है वो सूखने लग गया है शरीर एकदम दुबला पतला कमजोर वीक होने लग गया है तो ऐसे में वो कंडिशन क्य क्यूं होती है और उसमें क्या खान पान या किस टाइब के ट्रीटमेंट आई रिवेद में बोले गये हैं वो जानेंगे आज इस वीडियो में स्वागत है आप सभी का मिश्रवेदा में और आज का टॉपिक है कि शरीर सुखाने वाली सर्दी या फिर सर्दी और शरीर का सूखना तो सबसे पहली बात आई रिवेद में जो शरीर सूखता है उस बिमारी को हम राज यक्ष्मा बोलते हैं राज यक्ष्मा मतलब कि यह बी नहीं होता तो राज यक्ष्मा या फिर शरीर सूखने की जो रोग है उसकी अलग 11 टाइप के जो सिम्टम्स है वो बोले गये हैं तो उसमें हर अलग-अलग सिम्टम्स के लिए अलग-अलग कारण और चिकित्सा बोली गई है जिसमें कि सबसे पहला लक्षन बोला है प तो सर्दी के कारण 5, 8, 10 साल, 15 साल, 20 साल धीरे δीरे आपका शरीर सूखने लग गया है वीक होने लग गया है कमजोर होने लग गया है तब ऐसी कंडीशन में क्या करें वो हम जानेंगे तो सबसे पहले उसका कारण ऐसे बोला गया है जो भी बढ़ आस वीडियो में जैसे चार में कारांट बताई थे वो कारण में से कोई विजू वेक्थि ऐसी चीज करता है ता है उसके शरीर में क्या होगा कि दोष ंय की शिर की वाइब वार्यबत क्यों को तरहकाया होता है उसके वाइब बढ़ आहा होताह। आपको फिर शरीर सूखने जैसी बीमारियां वो करेगा तो इसके कुछ लक्षण बोले हैं कि अगर आपको ऐसी सर्दी है जिससे की शरीर सूखने लग गया है तो और क्या-क्या सिम्टम्स आपको शरीर में देखने मिल सकते हैं वो भी आयर्विद में बताया गया है सबसे पहला उन्हों लक्षण बोला है कि सिर में भारी पन रहना जिसको कि शिरो गवर बोलते हैं कि आपको एकदम भारी लएगा ऐसे लेगा किसी ने बहुत हैवी सामान रख दिया है य सिर दर्द भी हो रहा है और बोड़ी सूख रही है तो वो राज यक्ष्मा के कारण होने वाला सर्दी और सुखापन होगा एक विश्यस लक्षण उन्हें बोला है घ्राण विपलव ग्राण विपलव वर्ड का मतलब होता है कि जिनको स्मेल बिलकुल भी नहीं आती है जि सुखी खांसी कफ वाली खांसी इस तरह के इशूज होने की जिनको तकलीफ होती है और कुछ लक्षण बोले हैं जिनको बार-बार कफ होते रहता है बार-बार ऐसे लगता है कि कफ निकलेगा या खाने में जिनको भी इंट्रेस्ट नहीं आता है खाने में जिनको भी मन नह होते जा रहा है मतलब आंखों का नंबर आ गया कान से कम सुना ही देने लग गया है साइनस की तकलिफ तो ही मुझ से टेस्ट भी नहीं आता धिर धिरे टच के संसेशन भी फिल नहीं होते इस तरह के रोग आपको देखने मिलेंगे तो क्या करें अगर शरीर सूख भी रहा है बार-बार साइनस भी हो रहा है तो कुछ उपाय है जो आपको डेफिनेटली करना चाहिए जो इस बीमारी को आपको जड़ से ठीक करने में मदद करेगी नंबर एक जो की आईरवेद में बोला गया है वो है वमन कर्म जो पंच कर्म में वमन नाम की चिस्सा होती है जिसमें करणे कि आपको 5-7 घी पिलाकर एक दो दिन मालिश करेंगे और फिर वोमिट मेडिकेटेड और यह सब इक उल्टी करेंगे वह करना चाहिए क्यूंकि एक बर वह सिस्टम आपका क्लियर हो गया कफ निकल गया यह सिस्टम क्लियर हो गया तो ज्यादा अच्छे से आपकी जो sinus related problem है वो ठीक हो पाएगी क्योंकि कफ जो पैदा होता है या कफ का जो production होता है वो आमाश्रे में होता है नमबर टू, वमन हो जाने के बाद आपको नर्ष्ट जैसे जो treatment है जिसमें कि आप शंड बिंदू तेल थोड़ा strong होता है अनू तेल जिनको बहुत ही जादा रुक्षता है उनको इन दो में से कोई एक तेल यूज़ कर सकते है शड बिंदू जिनको strong तेल suitable है उनके लिए नॉर्मल लोगों के लिए अनू तेल ये यूज़ कर सकते है खान पान में आप कुछ चीज़े कर सकते हैं जैसे की कुलत होती है जिसको हॉर्स ग्राम बोलते हैं कई बार कुल्थी बोलते हैं उसका सूप बना कर आप पीने के लिए यूज़ कर सकते हैं कि कुलत की डाल आपने 20 ग्राम ले ली और पानी ले लिया आधा लीटर उबाल कर हाफ किया उसमें काली मेर्च, सूंट, पिपली जिसको की तरिकटू बोलते हैं वो दो चुटकी डाला थोड़ा सा अनार के जो दाने हैं वो डाल कर आप पीने के लिए यूज़ कर सकते हैं वो फाइदे मंद रहेगा आप दिन में ये वाला सूप दो से तीन चार बार भी ले सकते हो पीने के लिए पूरे दिन में सादा पानी पीने साच्छा है कि धनिया और सोट उसका पानी आपके लिए बहुत फाइदे मन रहेगा तो 5 ग्राम धनिया का पाउडर, 5 ग्राम सोट का पाउडर एक लिटर पानी में डाल कर उबाल कर हाफ कर लो दिन में थोड़ा थोड़ा सिप सिप करके जब जब प्यास लगे ये लीजिए ये आपकी भूग खुलने में मदद करेगा नरिश्मेंट करेगा और जो सरदी होई है या साइनस बार-बार हो रहा है उसे ठीक करने में मदद करेगा आयर्विदिक मेडिसिन्स में जो शीतोपलादी जैसी जो आउशदियां है जो कि शरीर का सुखापन भी कम करती है और साइनस पे काम करती है वो आप दो-दो चुटकी करके हर एक-एक घंटे में ले सकते हो आट से दस बार दिन में फायदे मन रहेगी रात में सोते समय सुखापन वसंत मालती जैसी जो दवाईयां है जो कि साइनस और सुखापन दोनों पे काम करती है वो आप ले सकते हो एक-एक गोली रात में सोते समय या अगर गोल्ड प्रिपरेशन आपको बहुत महंगी पड़ती है तो अश्वगंदा जैसी दवा जो है जो की नरिश्मेंट भी करती है और साइनस कम करने में मदद करती है वो आप 1-4 चमज रात में सोते समय गरम पानी के साथ ले सकते हैं एक और बहुती स्ट्रॉंग दवा है अगर आपको लंबे समय से साइनस रहा है और शरीर सूखने लगया है तो अभरग भस्म जैसी जो दवा है सहस्त्र पूटी अभरग भस्म वो वन पिंच एक चुटकी शहद में मिलाकर रात में सोते समय तीस से चालिस दिनों के लिए ले सकते हैं या एक बहुती अच्छी चीज आप में से ऐसे रोग जिनका डाइजेशन अगनी बहुत अच्छा है श्रीखंड जो होता है वो बहुत अच्छा काम करेगा साइनस में भी और वजन बढ़ाने में भी आप बोलोगे स्रीखंड वो तो और सर्दी बढ़ा देगा वो वमन कराकर अगर आप स्रीखंड यूज करेंगे तो आपको बहुत अच्छा फाइदा करेगा मैंने यूट्यूब पे इस पर अलरड़ी वीडियो डाला है कि श्रीखंड जो आईर्विदिक तरीके का जिसको हम रसाला बोलते हैं स्रीखंड आईर्विदिक तरीके से अगर आप बना कर लेते हो तो साइनस रिलेटेट प्रॉब्लम में बहुत अच्छा काम करता है और लास्ट अगर आपको कोई एक चीज क्योंकि यह प्राण वायू रिलेटेट बीमारी है तो मल्टीपल टाइम अगर आपको कोई दवा लेना है तो शीतोपलादी चूर्ण दस ग्राम अब्रग बस्मा एक ग्राम मिक्स करके लो और दिन में एक चुटकी करके आठ से दस बार लेना चाहिए यह कुछ उपाए अगर आप करते हैं तो इससे अच्छा खासा आपको आराम करने मिलेगा इस वीडियो में बताएगा है जो भी डिस्कलेमर के तौर पर जो भी चीज़े हैं हम अपने पेशेंट्स पर यूज करते हैं बट आप कोई भी उपाय करने से पहले एक बार अपने आयर्विदिक डॉक्टर से कंसल्ट कर लीजिए कई लोग बोलेंगे तो बताय कि जब डॉक्टर से पूछना है बता पूछ के उनके अंडर में करेंगे तो वो ज्यादा सेफ रहेगा बजाए कि सेल्फ ट्रीट्मेंट करके खुद को हाम करने का ठीक तो यह सारे उपाये हैं अगर आप करते हैं तो आपका जो सर्दी की तकलीफ और जो शरील सूखने की तकलीफ है वो दोनों तकलीफ में बस्त रहें मस्त रहें